नमस्कार दोस्तों जरा कलपना किके कि आप एक शांदार जहाज पर सवार ही और वो जहाज हर चीज से परपुर्ण है या फिर ये कहना भी गलत नहीं होगा कि ये उस जमाने का सबसे बेहतरिन जहाज होगा लेकिन आचानक एक जोरदार टक्कर होती है और कुछी पलों में ज जहाज पानी में डूपने लगता है लोग चिकते हैं चिलाते हैं कोई भागता है तो कोई रोता है तो कोई अपने सगों को अपने आखों के सामने डूपते देखता है कितना खतरनाक मंजर होगा ना पर हाँ दोस्तों ये कोई कालपनिक कहानी नहीं बलकी बलकी ये है एक स सब्सक्राइब याज से कर दीजिएगा क्यूंकि हम आपके लिए क्वालेटी कॉंटेंट बनाते रहते हैं एसे सार्टिक अपने जमानी का सबसे विशाल जहाद जिसका निर्मान कॉलन्स लाइन नाम के एक कमपनी ने आठा सो पचास में किया था ये जहाद नियू यॉर्क से लिवरपूर के बीच में यात्रियों को और माल को लेके जाने के लिए इस्तमाल किया जाता था 27 सिदंबर 1854 इस दिन ये जहाद नियू यॉर्क से अपने नीमित यात्रा पर निकलता है जहाद पर कुल 400 लोग सवार थे जिसमें यात्री और कुरूशिप के सदस्य भी शामिल थे सफर की शुरुआत सामान ने थी कई लोग अपने कैबिन में विश्राम कर रहे थी कोई इधर उदर टरन रहा था और समुन दर के नजारों का आनंद उठा रहा था पर जैसे जहाद न्यूफाउंड लैंड के पास पोचा अचानक मौसम बिगडने लगा समुन दर में धुवास अच्छा गया और अचानक दिखना भी कम होने लगा मानो इसा लग रहा था की अचानक दुफेर की समय अंधेर आ हो गया हो और फिरीसी अंधेरे में एसेस आर्टिक की टकर एक फ्रेंच सीप वेश्टा से हो जाती ही और ये टकर इतनी जोरदार होती है कि दोनों जहाजों को भारी नुकसान पोचता है इस टकर का इंप्याक्ट इतना जादा होता है कि एसेस आर्टिक की आगी के हिस्से में बड़ा सच्छे धो जाता है जिससे पानी तेजी से अंदर आने लगता है कप्तान और कुरू की सदस्य जहाज को बचाने के फूरे जिजान कोशिश करते हैं लेकिन पानी के आगे इन सब की एकना चली धीरे धीरे जहाज में पानी भरने लगता है हर तरप आफ्रात अप्रे मचने लगती है लोग अपने जान बचाने के लिए इदर उदर भागने लगते है कोई कुच जाता है तो कोई अपने जहाज को पकड़ कर रखता है पर जो गलती टाटानिक पर हुवी थी वह इस सेम गलती यहाँ पर भी होती है टाटानिक की तरही इस जहाज पर भी बहुत कम ही लाइब बोट्स होते है जिस वज़े से केवल कुछी लोगों की जान लाइब बोट्स के कारम बच जाती है बाकी यात्रियों और क्रू के सदसों को जहाज के साथ ही अपनी जान गवानी पड़ती है इस हादसे में लगभग 300 लोगों की जान चली जाती है जिसमें ज्यादा तर तो महिलाए और बच्चे ही होते है या हादसा समुंदरी इत्यास में सबसे भयानक घटनाओं में से एक माना जाता है जो आज भी इत्यास के पन्नों में दर्च है मैं आशा करता हूँ कि इसे सार्टिक की ये कहानी आपको जरूर पसंद आई होगी अगर आपको इसके रिलेटेड कोई सजेशन देना हो तो नीचे कमेट बॉक्स में दे सकते है और अगर आप हमारे चानल से जुड़ना चाते हैं तो वीडियो को लाइक और चानल को सब्सक्राइब याद से कर दिजेगा मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई